गुजराज चुनाव में राहुल गांदी की एंट्री अमरेली में मोदी की राहुल से ठककर क्या कॉंग्रेस का गड़ भेद पाएंगे पीम मोदी गुजराज विधानसवा चुनाव ने राजी का सियासी पाराग गर्मा दिया है चुनाव में उम्मीद्वार खोशित होने के बाद राजनेतिक दलो ने प्रचार अभ्यान में अपनी पूरी ताकत जोग दी है सभी राजनेतिक दलो ने अपने दिगजो को मैदान में उतार दिया है लेकिन में सबसे खास राहूल गांधी की गुजराद चुनाओ में एंट्री है नमस्कार मैं हूँ परवीन शेग आप सबी का हमारी स्पेशल रिपोर्ट पे बहुत बहुत स्वागत है आज की इस रिपोर्ट में चर्चा राहुल गांदी की गुजराद विधान सबाद चुनाओं में कॉंग्रेस नेता राहुल गांदी अब तक प्रचार से दूर रहे हैं लेकिन अम्रेली में 22 नवंबर को एक बड़ी जनसभा के जरिये राहुल गांदे की गुजराज जिधानसभा चुनाव में धमाकेदार एंट्री हो रही है। कॉंग्रेस को उमीद है कि इससे अम्रेली के साथ साथ आसपास की दो दर्जन से ज्यादा सीटों पर असर पड़ेगा और कॉंग्रेस की चुनावी तयारियों को ताकत मिलेगी। लेकिन राहुल गांदे की रैली से पहले 20 नवंबर को अम्रेली में उसी मैदान में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की भी जनसभा होनी है। लेहाजा अचानक ही इस रैली को मोदी बनाम राहुल के नजरिये से देखा जाने लगा है। कॉंग्रेस बीजेपी की रैली से ज्यादा बड़ी भीर लाने के लिए जुट गई है। ये पहला मामला नहीं है कि जब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अम्रेली में चुनाव प्रचार के लिए जा रहे हैं। पिछले विधान सभा चुनाव में भी उन्होंने बीजेपी के लिए जम कर प्रचार किया था। हाला कि बीजेपी को इसका कोई फाइदा नहीं मिल पाया था। कॉंग्रेली की पांच में से चार सीटें अम्रेली, राजूला, लाठी और सावर कुंडला पर कॉंग्रेस के उमीद्वारों ने जीत दर्च की थी जबकि एक सीट बीजेपी के खाते में गई थी। कॉंग्रेस राहूल गांधी की अम्रेली की जनसभा के बाद एक दूसरी जनसभा आयूजित कर पार्टी के चुनाव प्रचार में मजबूती लाने की कोशिश करेगी। इसके बीज दूसरे शिर्ष नेताओं के कारिक्रम भी तैय किये गए हैं। गुजरात कॉंग्रेस के पूर्वधक्ष अरजुन भाई मोडवाडिया की माने तो मीडिया के प्रचार से दूर कॉंग्रेस जमीनी इस्तर पर चुनाव प्रचार में जुटी है और इसका सीधा असर आने वाले चुनाव परिणाम में दिखाई पड़ेगा। कॉंग्रेस पूरे गुजरात में पार्टी के चुनाप्रचार को गती शीलता प्रदान की जा सके। पूरे दिनों में राहुल गांधी के साथ पार्टी के अन्य शीर्ष नेताओं की जन सभाएं भी आयोजित की जाएंगी। बीजेपी के चौबिस साल के शासन में उपजा जन आक्रोश उनकी बड़ी ताकत है और वो इस चुनाप में सरकार बनाने में सफर रहेंगे। अरजुन मोडवाडिया ने आगे कहा कि आम आदमी पार्टी यहां आने से कोई बड़ा असर नहीं होने वाला है। यहां के लोग उन्हें एक वोट कटवा जैसी पार्टी के रूप में देख रहे हैं। इस बीच कॉंग्रेस ने भी 300 यूनिट बिजली, 500 रुपए में सिलंडर और कर्ज माफी जैसी घोशनाएं कर दी हैं। लहाजा आम आदमी पार्टी का दावा अब कमजोर पड़ गया है। आम आदमी पार्टी का गुजरात में प्रमुक विपक्षी दल बनने का सपना पूरा नहीं हो पाएगा और उसका खाता खुलना भी मुश्किल होगा। गुजरात की जंग के लिए कॉंग्रेस ने अपनी पूरी ताकत जोग दी है। आखरी लिस्ट जारी की थी जिसमें साथ मौजूदा विधायकों को फिर से टिकेट दिया गया है जबकि पांच विधायकों के टिकेट काट दिये गया है। शंकर सिंग वागिला के बेटे महंदर सिंग जो पिछले हफ़ते कॉंग्रेस में शामिल हुए थे उनको अब बायत से चुनावी मैदान में उतारा गया है। राजे युवा कॉंग्रेस के अर्देक्ष हरपास सिंग चुडासमा धदूका सीट से विधायक राजेश भाई गोहिल के जगा चुनाव लडेंगे। सूची भी जारी कर दी है। प्रसाश शामिल होंगे। विजय सिंग गोहिल गुजराच चुनाव में कॉंग्रेस पार्टी के स्टार प्रचारक है। खबरों की माने तो राहुल और उनके सलहकारों को लगता है कि भारत जोडो यात्रा कासर पार्टी के प्रदर्शन को बहतर कर सकता है। साथ 2017 चुरा में राहुल ने हारदिक पटेल, अलपेश ठाकुर और जिगनेश मेवानी के साथ यात्रा की थी और पार्टी ने अच्छा प्रदर्शन किया था। इस बार भारत जोडो यात्रा कासर कॉंग्रेस की मदद कर सकता है। इसको लेकर गुजरात में कॉंग्रेस के प्रवेक्शक राजस्तान के सियम अश्योग गेलोत ने कहा। तो नीन उड़ गई है क्योंकि इन चुनावों में सिर्फ बीजेपी की साख दौंग पर है। पहले ही पार्टी एंटी इंकम्बंसी से जूज रही है और आप पार्टी से नाराज हुए अपनों ने ही उसकी चिंता को दुगना कर दिया है। गुजरात में कुल 182 विधान सबा सीटों में से 27 विधान सबा सीटे आदिवासी समाज की हैं जो हर बार चुनाव में एहम भूमिका निभाती हैं। चुनाव के परिणामों में इन सीटों पर अलग ही समिकरन देखने को मिलता है। साल 2017 के विधान सबा चुनाव में इन 27 आदिवासी सीटों में से सबसे ज्यादा 17 सीटे कॉंग्रेस ने जीती थे। गुजरात में आदिवासी समाज की बात करें तो चुनावी मुद्दों में बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा है। के साथ स्वास्ते शिक्षा जाती प्रमान पत्र ना मिल पाना पैसा अधिनियम जैसे एहम मुद्दे हैं जिन पर चुनाव होते रहे हैं। साल 2018 में बीजेपी सरकार के के वडिया में स्टेचू आफ यूनिटी का निर्मान कराया। जिसे वो आदिवासी विकास के मॉडल के रूपे पेश कर रही है। 6 नमंबर को पियम मोदी ने वलसार से पार्टी के अभ्यान के शुरुआत करते हुए कहा था कि उनके लिए ए मतलब आदिवासी समाज है। लेकिन उससे पहले रहुल गांधी ने आदिवासी वासी वाके में रैली को संबोदित किया था जिसमें रहुल ने आदिवासी को उनकी जमीन से बेदखल करने के मुद्दे को उठा कर उनके दिलों में अपनी खास जगा बना ली थी। राहुल के गुजरात दौरे ने बीजेपी को परिशान कर दिया है क्योंकि कॉंग्रेस का आदिवासी सीटों पर दबबा रहा है। अगर मौजूदा चुनावी सरगर्मियों की बात करें तो कॉंग्रेस पार्टी के स्टार प्रचारक राहुल गांधी सहीद कॉंग्रेस के सभी दिगज अब चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। तो ये थी हमारी स्पेशल रिपूर्ट आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राइज जरूर दे और इस वीडियो को ज्यादर से ज्यादर लाइक करें शेयर करें देखते रिए डीबी लाइफ नमस्कार